हाय एवरीवन, अब बात करने वाले हैं कि हम लोग React JS के अंदर Toggle यानी कि hide and show वाली फंक्शनैलिटी कैसे बना सकते हैं। बेसिकली Toggle का मतलब hide and show करना ही होता है। सो दोनों एक ही चीज़ है, इनमें कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। अगर आपको कोई बोलता है कि Toggle वाली फंक्शनैलिटी बना के दिखाओ या फिर hide and show वाली फंक्शनैलिटी बना के दिखाओ, सो दोनों का सेम ही आंसर रहने वाला है, ठीक है। बट हाँ, React JS के अंदर जो हम लोग ये फंक्शनैलिटी बनाते हैं ना, ये थोड़ा सा अलग तरीके से काम करती है as compare to other JavaScript की लाइब्रेरीज एंड फ्रेमवर्क। मैं आपको छोटा सा एग्जाम्पल भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख पा रहे हो कोर जावास्क्रिप्ट के अंदर जब भी हम लोग hide and show की फंक्शनैलिटी बनाते हैं ना, तो यहाँ पे हम लोग स्टाइल चेंज करते हैं। स्टाइल डॉट डिस्प्ले नन कर दिया तो हमारा एलिमेंट हाइड हो जाएगा, और शो करने के लिए क्या करेंगे, style dot display equal to block, तो हमारा एलिमेंट फिर से शो हो जाएगा। इसी तरीके से जो jQuery है उसके अंदर भी hide and show functions use करते हैं जो कि इंटरनली स्टाइल को ही चेंज कर रहे होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि hide and show करने के लिए जावास्क्रिप्ट में या फिर jQuery के अंदर स्टाइल का यूज होता है, बट React JS के अंदर हम लोग स्टाइल का यूज नहीं करते। यहाँ पे हम लोग स्टेट का यूज करते हैं और कंडीशनली आइटम्स को रेंडर करवाते हैं जिससे वो by default hide and show हो जाते हैं। कैसे, अभी आपको पता चल जाएगा। एक बार के लिए पॉइंट्स देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग एक स्टेट डिफाइन करेंगे, बटन के क्लिक के साथ उस स्टेट को अपडेट करेंगे, कंडीशन लगा देंगे उस स्टेट के बेस पे, और ये भी देखेंगे कि कंपोनेंट को hide and show कैसे कर सकते हैं। एलिमेंट को तो डेफिनेटली करेंगे करेंगे hide and show, component को भी देखने वाले हैं। और एक छोटा सा टास्क भी रहेगा आपके लिए, आप चाहो तो उसको ट्राई कर सकते हो। और नेक्स्ट वाले पार्ट के अंदर मैं आपको उस टास्क का आंसर भी दे दूंगा, और लास्ट में कुछ इंटरव्यू क्वेश्चन भी डिस्कस करने वाले हैं। ऑलराइट, ये React JS 19 की प्लेलिस्ट है जो आपकी डेफिनेटली हेल्प करने वाली है जॉब में, प्रोजेक्ट में, इंटरव्यूज में। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, पूरी प्लेलिस्ट आराम से बैठ के देखना। सो, अब हम लोग कोड पे चलते हैं। जो ये एक्स्ट्रा चीज़ें हैं इनको हम लोग हटा देते हैं और यहाँ पे आपको आउटपुट दिखेगा। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारे पास एक app dot J S X वाला कंपोनेंट है। तो सबसे पहले मैं स्टेट को ऊपर से इंपोर्ट करता हूँ। बाय डिफॉल्ट भी इंपोर्ट हो जाती है, बट स्टिल मैं इसको मैनुअली इंपोर्ट करूंगा ताकि आपको बिल्कुल स्टार्टिंग से पता चले कि कैसे चीज़ों को इंपोर्ट करना होता है। मैं यहाँ पे लिखूंगा useState. अब स्टेट क्या होती है इसके बारे में लास्ट वाले पार्ट के अंदर आपको बहुत ही डिटेल में बता चुका। ओके, सो मैं यहाँ पे एक स्टेट डिक्लेयर करता हूँ और इसका मैं यहाँ पे कर लेता हूँ नाम डिस्प्ले, और फिर कर देता हूँ सेट डिस्प्ले। इस तरीके से आप कोई भी स्टेट ले सकते हो जो भी आपका मन करे। एंड then हम लोग यहाँ पे करेंगे useState, और useState के अंदर बाय डिफॉल्ट मैं कर देता हूँ इसको ट्रू, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। एंड यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक एच वन टैग में नाम लिखता हूँ, यहाँ पे नाम लिख लेता हूँ अनिल सिद्धू, ठीक है, इस तरीके से। और अब हम लोग क्या करेंगे, इस कंडीशन के ऊपर कि डिस्प्ले अगर ट्रू है तो ये वाला एच वन टैग वो दिखे, अदरवाइज ना दिखे, ये करना है। तो उसके लिए सिंपली आपको इस तरीके से जो JSX वाली करली ब्रेसेस होती हैं ये लेनी है और यहाँ पे लिखना है डिस्प्ले। अगर डिस्प्ले है क्वेश्चन मार्क, ये कंडीशन लगा दी हम लोगों ने, टर्नरी ऑपरेटर बोलते हैं इसको, देन ये आ जाए, अदरवाइज यहाँ पे आ जाए नल, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हो ट्रू है तो आपको यहाँ पे अनिल सिद्धू दिखेगा, ये दिख गया। अगर मैं इसको फॉल्स कर देता हूँ इस तरीके से, ठीक है, तो यहाँ पे नहीं दिखेगा बिकॉज अब ये एल्स वाली कंडीशन रन हो गई यहाँ पे, ठीक है। तो ये हमारी इफ एल्स कंडीशन होती है, कंडीशनल रेंडरिंग बोलते हैं इसको। डिस्प्ले चेक करा कि ये ट्रू है, ठीक है, तो ये एच वन को इसको रेंडर करेगा, अदरवाइज जो कोलन के बाद वाली चीज़ है उसको करेगा। और अगर आप इसको कुछ और भी दिखाना चाहते हो, जैसे कि एच वन टैग एक और लेके और यहाँ पे कर सकते हो नो यूज़र नेम, ठीक है, इस तरीके से। तो अभी आप देख सकते हो नो यूज़र नेम आ रहा है, और जैसे मैं इसको ट्रू कर दूंगा फिर से तुम्हारी फर्स्ट वाली चीज़ है वो यहाँ पे डिस्प्ले हो रही है अनिल सिद्धू, ठीक है। तो मैं यहाँ पे हमें हाइड एंड शो करना है तो मैं इसको नल ही रखूंगा बाय डिफॉल्ट, और यहाँ पे इसको ट्रू रखेंगे। अब मैं क्या करता हूँ, एक बटन ले लेता हूँ और बटन के क्लिक के ऊपर स्टेट को चेंज करूंगा। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ Toggle, या फिर हाइड एंड शो करना चाहो तो वो भी कर सकते हो। एंड यहाँ पे ऑन क्लिक लूंगा, एंड ऑन क्लिक के बेस पे हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, सिंपली सेट डिस्प्ले, और इसको मैं अपोजिट कर दूंगा डिस्प्ले का, यानी कि डिस्प्ले और इसका आगे लगा देता हूँ नगेशन, इस तरीके से, यानी कि ट्रू है तो फॉल्स हो जाए, फॉल्स है तो ट्रू हो जाए, ठीक है। एंड अब आप देखोगे अभी ट्रू है, क्लिक करा फॉल्स हो गया, ट्रू हो गया, फॉल्स हो गया, ट्रू हो गया, फॉल्स हो गया, इस तरीके से, ठीक है। अगर आपको ये लग रहा है कि ये ऊपर नीचे बटन खिसक रहा है तो सिंपली आप चाहो तो इस बटन को ऊपर ले लो इस तरीके से, अब ये नहीं हिलेगा, ठीक है। ये देखो बहुत ही स्मूथली काम कर रहा है। ओके, सो इस तरीके से हम लोग एक एलिमेंट को हाइड एंड शो कर सकते हैं। कंपोनेंट वो भी बहुत ईजी है, कोई भी एक कंपोनेंट ले लो, जैसे कि मैं यहाँ पे ले लेता हूँ लेट से user dot J S X, और इसमें एक फंक्शन बना देता हूँ, फंक्शन, और फंक्शन का नाम ले लेता हूँ यहाँ पे यूज़र, एंड देन इसके अंदर हम लोग रिटर्न कर देंगे कुछ भी, जैसे कि एक डिव ले लेते हैं और डिव के अंदर हम लोग यहाँ पे लिख देंगे एच वन टैग, और यहाँ पे लिख देता हूँ अनिल सिद्धू, जो भी आपको लिखना हो वो लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे कर देंगे एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट यूज़र इस तरीके से, एंड यहाँ पे इसको इंपोर्ट कर लेते हैं। अब जो ये नाम है ना एच वन टैग, इसकी जगह पे कर लूँगा, बट मैं इस कोड को रखना चाहता हूँ बिकॉज आपको गिटहब के ऊपर सारा का सारा कोड मिलेगा तो बेटर है, तो इसको मैं कमेंट आउट करके रख लेता हूँ। एंड यहाँ पे हम लोग सिंपली लगा देंगे यूज़र, ये ऊपर से इंपोर्ट हो गया, देन इसको हमने बंद कर दिया, एंड देर वी गो. और जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो आप स्टिल प्रॉपरली प्रॉपरली काम कर रहे हैं। और यहाँ पे लिख सकते हो कुछ और, बिकॉज कंफ्यूज ना हो जाए कि ये नया कोड है कि नहीं है, यहाँ पे लिख सकते हो यूज़र कंपोनेंट, ठीक है, इस तरीके से, एंड देर वी गो.
Okay great. Okay so यहाँ पे हम लोगों ने देख लिया एक कंपोनेंट को हाइड एंड शो कैसे कर सकते हैं, एलिमेंट को कैसे कर सकते हैं। टास्क क्या है आपके लिए? टास्क आपके लिए ये है कि अभी के लिए ना हमारे पास दो ही कंडीशन लगी है यहाँ पे, एक तो इफ कंडीशन, एक एल्स कंडीशन। ठीक है, ये हमारी इफ कंडीशन है, ये हमारी एल्स कंडीशन है। एल्स इफ कंडीशन कैसे बना सकते हैं, यानी कि मान लो आपके पास कंडीशन वन ट्रू होगी तो कुछ और डिस्प्ले होगा, कंडीशन ट्रू होगी तो कुछ और डिस्प्ले होगा, कंडीशन थ्री होगी तो कुछ और डिस्प्ले होगा। ये आप कैसे कर सकते हो? ठीक है, मल्टीपल कंडीशंस लगानी है, ये आपके लिए टास्क है। नेक्स्ट वाले पार्ट के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग मल्टीपल कंडीशंस कैसे लगा सकते हो React के अंदर। ऑलराइट, जय सिक्स की thank you so much and please support me with like, subscribe and comment. ये मेरा गूगल एंड पेटीएम का डोनेशन नंबर है, अगर आप लोग डोनेशन करना चाहते हो तो। Thanks guys.